हेलो दोस्तो एक बाद द्वारत से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल फिविक रणा स्टॉक्स पर दिल से अगर आप चले में नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं साथ बैल को दबाना ना भूलना तो दोस्तो बात करेंगे आज तीन स्टॉक के ब अगर बात करता हूं कि जो कल ट्रेडिंग हुई है स्टॉक में ठीक है तो अल्मोंस आप बोश रखते हो कि भाया बहुत कम क्वांटिटी लोग घर लेके गया है CNC ओटर में ठीक है जो भी क्वांटिटी ट्रेड की ये 3.5 करोड के आज पस सब की सब लोग ने ट्रेडिंग करी है और ट्रेडिंग करके माल चेपा गया किसी को ठीक है अब आप देख सकते हो कि किसको चेपा गया आपको दि दिया है तो भाई अगर आपको ये सब्सक्राइब हो गया है IPO इसका तो डेफरेटी एक बार प्रॉफिट कर लो अगर इतनी अच्छी रिटन आपको दे रहा है ठीक है क्योंकि पास में हमने देखा है कि जिसका भी अभी तक IPO लांच हुआ और जिनोंने प्लस की तरफ हमें रिटन दिखाई है वो डेफरेट नीचे की तरब आते हैं एक बार तो भाई अगर मिल रहा प्रॉफिट तो बुक कर लो या क्यों नहीं करते ठीक है बाकी इसमें और कुछ नहीं है इसमें यही है ठीक है न्यूस तो इसकी यही चल रही है बाकी एक बार आपको दिखाता ह नसी में कैसा टेट हुआ है जिसके बेसिस में कहना हूँ कि स्टॉक को आपको होल्ड नहीं करना चाहिए अगर आपने होल्ड किया हुआ है तो दोस्तों देख सकते हो मैं एननसी में डेटा खोला हुआ चब्वीज मार्च का लक्ष्मी और एनिक और और गैनिक इंडिस्री के बेसिस में हमें पता चल रहा है कि भाया जो परसो मतला फ्राइडे जो ट्रेडिंग की गई है या इन्वेस्मेंट की गई है लोगों के तरह के अकॉर्डिंग तो भाया इस में सिर्फ आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए ठीक है जो हमें यह डेटा भी बथाने डेटेल अबी यह कमपनी के बारे में नहीं मिल पाए कि हां लेकि के लागा लगा ते चाहर सल कर प्रौफिट हमें देखने को मिल सकते हैं आप को इक पर देख सकते हो प्रौफिट को दिखाता हूं तो देख सकते हूं दोस्तों जो हमने पुराना आपको दिखाया तरह से बेल है वह गलत स्टोख खुल गया था तो हम दोस्तों देख लेते हैं कंपणी के प्रॉफित ने लो जारा कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा ठीक है इसके आपको सिर्फ चार साल के प्रॉफित स्क्रीन में देखने क काफी जादा है ठीक है अगर net income की बात करता हूँ तो दोस्तों देख सकते हो सुरू के तीन साल तो कंपणी ने अच्छा काम किया कंपणी के प्रॉफित लगतार बड़े लेकिन दोस्तों देख सकते हो कंपणी के बाद में ठीक है FI 19 में कंपणी का जो प्रॉफित था मात देदी है लेकिन वो अपना लास्ट क्वाटर का जो भी प्रॉफित तसको ब्रीज नहीं कर पाया तो डेफिनेटी स्टॉक के प्राइस में इंपक्ट पढ़ सकता है और स्टॉक का प्राइस नीचे की तरफ आ सकता है तो इस बात को ध्यान रखना कंपनी की प्रॉफित बिल्गुल भी नहीं रहेगी क्योंकि कंपनी के प्रॉफित अच्छे नहीं है जब तर इसकी दूसरी रिजल्स स्टार्ट नहीं हो जाते है तब तक हम स्टॉक को बायर नहीं कर सकते ठीक है अब लेके चलता हूं को दूसरे स्टॉक की तरफ जिसका नाम है जी हा दोस्तों जो हमारा दूसरा स्टॉक है रिल्टेल कॉप कॉप फर विंडिया लिमेटिट तो दोस्तों देख सकते हो कंपनी लगातार जैसे आईप लॉंच हुआ लगाता स्टॉक गिर रहा है और आईप लॉंच होने के बाद भी स्टॉक लगातार उपर गया था ठीक है तो मैं वही कह रहा हूँ जब भी कोई स्टॉक आईप लॉंच होने के आद उपर जाता तो एक बार प्रॉफिट वॉंच होने के बाद थोड़ा आपको प्रॉफिट वॉंच होने के बाद थोड़ा आपको प्रॉफिट वॉंच होने के बाद थोड़ा आपको प्रॉफिट वॉंच हो यह दोस्तों देख सकते हो इसकी रेटेस खबर तो यह चल लिए कि उसके Q3 revenue है वो इंक्रीज हुए है एर ओ यह वेसिस में तो ठीक है company एक अच्छी खाधी profit आपको दे रही है तो definitely भाई इसको आप बाया करके hold कर सकते है कमपटी ने तीन दिन की उपरानी खबर है खबर काफी positive है stock के लिए ठीक है इसने 52% के आसपा ग्रोश शो करी है year to year basis में तो definitely अगर ग्रोश शो कर रहा तो definitely future भी इसका bright हो सकता है अब आपको देखनी है सबसे best entry जहां आपको stock मिल सके अगर बात करते एंट्री पॉइंट की तो एक बार चार्ट देख लेते stock का तो भाई यह support है तो भाई देखो अगर आपको stock को buy करना अगर gamble खेलना है तो भाई को आप market 127 का आप बाई करके चल सकते हो लेकिन क्या करना है आपको यह जो low health 120 का यह अपना stop loss लगा लो अगर यहां से stock उपर चले जाता है तो बढ़िया नहीं चले जाता तो अपना stop loss loss लोग कर करके आप stock को exit कर सकते हो गर बात करते हैं इसमें कामकाच कैसा हुआ है NST में तो देख लेते भाई कि कितने लोग quantity घर लेके जा रहे कितने percentage अगर बहुत कम लेके जा रहे होगे तो definitely हमें stock से एक बार exit कर लेना चाहिए तो मैं आपके सामरे में ने खोल दिया है सीधा NST में आपको दिखाता हूँ data era तो दोस्तों देख सकते हो काफी बड़ा नंबर लोग्स को घर में लेके जा रहे है quantity 25 लाग quantity trade होई है तुसमें 28 लाग quantity लोग घर लेके गए और मों 63% निकल के आता है तो भाई definitely stock up रड़ा में रख सकते हो कि company last quarter बोल सकते हो है last session था profit का उसमें 52% year to year basis म पर वो भी हम देख लेते हैं तो दोस्तों company के बारे में मैं देख पा रहा हूँ company is almost debt free काफी बढ़िया भी है real tail जो stock है debt free stock है आपको अच्छा गाई dividend भी company दे रही है ठीक है अगर बात करते company के profit की तो quarterly results में आपके सामने खोल लगए है तो दोस्तों देख सकते quarterly results आपके क पांस साल की performance तो आपके सामने है company की जो last साल की 5 साल की performance है इसकी जो sales है लगदा बढ़ रही है March 2020 में 181 की sales थी company की अगर net income की बात करता हूँ तो दोस्तों देख सकते हो FI19 में 110 क्रोड का profit था और FI20 में 138 क्रोड का profit था due to COVID, COVID होने के बाद जोती company ने 138 क्रोड का profit दिया तो दोस्तों काफी बड़ी बात होती है बस FI19 में company ने थोड़ा down perform किया था 110 क्रोड के आजपास लेकिन उन्हें FI20 में recover कर लिया तो भाई definitely company लगतार आपको अच्छे profit दे रही है और अनुमान है कि next जो उसका हो सकता है FI21 ये अच्छे profit के साथ आपको close कर सकती है तो भ weekly breakout ले सकते हो monthly breakout ले सकते हो ठीक है अगर आपको मिलता तो definite stock का buy करके चल सकते हो ठीक है भाई बाकि इसका भी थोड़ावर चार्ट अगर बन जाता तो definitely में आपको थोड़ावर stock के बारे बताता कि भाई है हमें कब entry करने चाहिए वैसे जो entry में आपको बतला ही वो भी ठीक कि बात कर रहा हूँ उसका नाम है तो देख सकते हो जिस IPO की में बात कर रहा हूँ बालवEQ Nation की IPO की बात कर रहा हूँ भाहिया अगर आपने खाना नहीं खाया इस चेन में होटल की चेन है यह रश्णन की चेन बोल सकते हो तो भाहिया क्या खाया फिर आपने बता नहीं ठीक है अच्छे लोगों ने subscribe किया है अगर बात करते कि कम की आगे इसका IPO की क्या date है कब इसका होने वाला launch तो एक पर देख ले रहे अपरेल दोरह को पता चल चुकी है जो जो अलॉट्मेंट होगी वह है एक अपरेल 2021 के आसपास ठीक है रिफंड आपको अपरेल पांच के आसवा मिल जागा जिनको यह अलॉट नहीं हो पायागा तो उनका पैसा रिफंड हो जायागा ठीक है और जो अकाउंट में डीमेट प आपको एक बाँ प्रॉट्म करनी चाहिए क्योंकि जो होटल है आजकल लोग डर रहे है होटल में जाने से जब से कोविट टू की लहर आई है तो भाई डेफिनिट्ल जो इसकी नेक्स सेप्टेंबर क्वार्टर के आप बनलब नेक्स क्वार्टर के जो भी प्रॉटिट हो हो सकते हैं तो भाई यह जो उसका नेक्स 6 मन्त है काफी आप हो सकते हो क्रिटिकल है कंपनी के लिए होटल खाष का रैष्टरेंबर होटल वालों के लिए तो भाई आप एक बार ना इससे प्रॉटर कर ले न चाहतं मेरी नौलेच कहती है च्या पता यह स्टॉक का जो आई मातियम से अपडेट कर दूँ अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शे स्ब्सक्राइब करना ना भूना बाकी कोई भी आपका सुजा हो है तो नीचे कॉमेंट करके आप फूर सकते हो बाकी मिलता हो आपको अपने नेक्स वीडियो तिल देन बाए बाए